हेलो फ्रेंट्स वेल्कमिन एलेक्ट्रिकल मंत्रा एंड टूड़े टोपिक इज सिलेक्शन्स आप कैपेश्टर फोरे पार्टिकॉलर लोड की कैपेश्टर बैंक को हम कैसे कैसे सिलेक्ट करते हैं इसके बारे में वीडियो है कमें पता लगा कि यह रिक्वार्मेंट है आप के पास पॉंच के दोस्तों तो करना क्या है हमें तो यह गीवन दिया हुआ हमें 25 किलोवाट का हमारा लोड है और कोस पावर फेक्टर है वो हमारा लैक कर गया है पॉइंट सेवन से और हमें इसको इंप्रूव करना है 0.9 तक तो कौन सा हम कैपेश्टर लगाएं कितने का ह यह है इंप्रूव हो जाए यह हमारा एक सिंपल सा कोश्यन है दोस्तों उसके लिए हमें जो फार्मुला यूज करने है वो पी इंचू 1051-1052 यह हमें फार्मूला है जो हमें KVAR रेटिंग देगा कौन सी रेटिंग देगा दोस्तो KVAR रेटिंग देगा तो यह फार्मूला है तो यहां से हमें कोस 51 यानि की पावर फेक्टर वन जो पार्टिकुलर हमारा अब है तो वो 0.75 है या 0.7 है और 52 हमें कितना चाहिए कोस 52 हमें 0.9 चाहिए इसके उपर ही हम बेश करेंगे तो हमें अब यहां फार्मूले में 10 इनवर्स चाहिए दोस्तो तो 10 इनवर्स हम निकाल सकते है 10 सोरी 10 इनवर्स नहीं चाहिए हमें 10 5 चाहिए 10 5 अगर हमें यहाँ पर 5 की value मिल जाती है तो हम 10,5 निकाल सकते हैं तो इस value से देखते हैं cos 5,1 से 5,1 की value cos inverse 0.7 जो हमारी approximately आती है यह value 41.41 calculation video छोटी करने के लिए मैंने calculation दोस्तो पहले से करके रखा है वीडियो छोटी करने के लिए मैंने calculation पहले से कर रखी है दोस्तो तो please आप अपनी calculation एक बार कर सकते हैं practice कर सकते हैं तो यहाँ से हमारा 5,1 आ गया तो अब मैं 10,5 निकाल सकता हूँ अगर मैं इसको 10,5 निकालता हूँ तो 10 यह value रख देता हूँ directly तो हमारा 10,5 की value आती है वो यह आती है अगर मैं ऐसे ही similarly हम लिख सकते हैं similarly 10,5,2 की value 0.4843 आगी दोस्तों तो हम अब हमें पता है 10,5,1 की और 10,5,2 की value है हमें पता लग गया है कि क्या क्या value है हम direct इस फार्मूले में put कर देंगे यह वाली value और यह वाली value तो P कितना है हमारा P 25 और 10,5,1 की value माइनस यह वाली value इससे हमारी calculation जो आती है दोस्तों वो आती है 9.9 and something ऐसी कुछ value आती है इसको मैं 10 मान लेता हूं दोस्तों यह इतनी kvr की हमारी value आ गई है अब हमें निकालना है kvr2 kvr की value अगर आए यह higher rating होती है मतलब high rating होती है अगर हमें micro farad में निकालनी है तो हम वो भी निकाल सकते हैं उसके लिए क्या calculation करनी है अगर आप से कोई पूछे kvr rating कैसे निकालते हैं capacitor की तो यहां से kvr rating ही हमें direct मिल रही है लेकिन हम micro farad में आप निकालना मैं आपको बताऊंगा micro farad में कैसे निकालते है micro farad के लिए मैं बता दूँ micro farad के लिए मैं बताऊं दोस्तो तो हमें अगर हम current की बात करें तो current किसी भी capacitance में होगा v upon xc xc क्या है capacity reactance है दोस्तो xc तो अब इस xc की voltage तो हमें पता है कि kilowatt में होगी तो 400 something रहेगी या 400 से 412 या 415 रहेगी तो अब xc की आगर हम फर्मूला लें तो वो होता है 1 upon pi f on c f यहाँ frequency है और 2 pi यह constant है और c हमारा क्या है capacitance है तो अगर आप बात करें अगर मैं इसमें यह formula put करता हूं तो value हो जाएगी हमारी यहाँ पर c लिख लें यानि कि capacitance में कितना current होगा तो यहाँ पर value हो जाएगी v into 2 pi fc तो ic के लिए मैं v की value 400 ले लेता हूं और multiply करता हूं frequency मैं 50 ले रहा हूं और यह c अभी हमें पता नहीं है तो यह करने के बाद अगर calculation आप Kelsey से करते हैं तो यह हो जाती है हमारी 12 यह हमारी value आगी दोस्तों अब यह value हमारी आगी और kvr की value आई थी कुछ हमारी पीछे 10 आई थी यह हम मान लेते हैं kvr 10 था मान क्या लेते हैं हमने calculation की थी पीछे और इसके बाद हम करते क्या है हमें पता है kvar होता है v into ic upon 100 यह हमारी value होती है अपनी उसके लिए particular kvr के लिए यह हमारी equations होती है तो अब करते क्या है kvr के लिए हम ऐसे करते है हमारा जो current है उसकी कुछ value है अभी हम यहां करेंगे इस formula input अगर 400 ही मैं voltage लूँ तो यहां से ic की value इसमें put करूँँआ यह value तो यह 12 566.3.7 into c upon 1 था हो जाएंगे खुछ यह value मेरी आ गई और पीछे वाली value से मैं compare कर दूँआ यानि कि जो value मेरी पीछे आई थी kvr की और जो value यह आई है इसको मैं comparison कर दूँआ तो हम यहां से ic constant की value निकाल सकते हैं तो वह c की value comparison करने के बाद यह ट्रम नीचे चली जाएगी तो 10 10 upon अगर यह calculation मैंने पहले ही कर लिए दोस्तो तो यह calculations ऐसी हो जाएगी कुछ तो हमारी यहां c की value आ जाएगी c की value आती है 0.068 into 10 plus the power 4 और इसको हम लिख सकते हैं 202 microfarad यह आप step यूज करके अपनी kvr rating भी निकाल सकते हैं kvr rating of capacitor और microfarad rating भी आप इससे निकाल सकते हैं यह आसान सा formula है आप इसको use कर सकते हैं इसके बाद मैं एक video डालूँगा कितने hp की motor के लिए कितना capacitor bank लगेगा उसके बारे में मैं एक video particular आपको दे दूँगा उसके बारे में आप tension ना लें आप बस comment करें वही video आपको जरूर मिलेगी और please subscribe electrical mantra मैं हूँ आपका दोस्त गोविन सर्मा थैंक यू गुड़नेच आपको कर दोस्त गुड़नेच